मैंने एक चिकन का कीमा निकाल लिया, सारा गोश निकाल लिया, उसका चिकन के हड़ियां बाकी रहे गई है, यह निकाल लिए बाद उसको अपने तखते पे रखे, अपने घर के कटिंग बोड पे रखे, उसको मैंने अपने हैमर से इस तरह कुचल दिया, ताकि जल से जल कीम बन जाए के जो ऊपर का होता है उपकर तो अगर आप नहीं भी भूएंगे तो आपको पताए है कि मैंने चिकन लाया था उसको बहुत अच्छी तरह धो लिया था उसकी खाली उतारी तो अब इसमें कोई गंदगी नहीं है ना यहां मक्षी आए और यहां जीनिक तोर पर बनाएं तो इसको धूने की विज़रत नहीं पड़ती है लेकिन आपका दिरिकरे तो आप इसको धूए धूने के बारे आगे लुए पर तो ँाहूंड है पूल रही जैंसके ऻंदगे को है तो तो उन यहां तो हम मसाला नालके दोबारा जिकात हूं उस फीडियों मैंने मसालों को दिखाया है तो ने में मासले में आ느री करता है कि पथिनस में चाह तब गरब गर में कड़ाएं तो इस तरह उड़ी जाई घी प्यास है प्यास को हमेशा आप चौप कर लिए करें और प्यास को अगर किसी च्छनी में दाल के च्छनी में दाल के च्छनी में दाल के च्छनी में दाल के मैं आपको दिखाने चाहता हूँ यह कोशटा हूं छणने में दालके इस तरह सर्वा उप अंदर डालने के बाद खियास को अगर हम दबाएं उसका पानी निकल जायेगा पानी निइस सर जाएगा अब इसको प्यास को डर दो ढ़िए पयास चॉप कीवी थी मैंने पयास अंदर दाल लाजमी बात है कीमे में अब थोड़ी दी नमी आ गई है उसको कुछ कहले हैं यह हमारे पर ट्रिक है जो ट्रिक अक्सर हो विश्टलोग नहीं बढ़ाते हैं पूरी में ट्रिक हर कबाब पर पुड़ी है वह मैं बताऊंगा यह लेसन है अधरक है दरक अधरक एक इंच का यह चीज है अलग अलग आना चाहिए अब यह मैंने लेसन दाल दिया इसमें की मैने एक गांट ली ती उसमें इसे थोड़ा सा पहले आधा उसकिया और अधा भीन कर रहा हूँ अधनिया साबित धनिया और जीर Azara most important होता है कबाबों एंको तबेर बógडने का बाद आप दोनों को ग्राइंड कर लीजिए यह साथ धनिया और जीरा हमारा पड़ गया उसके बाद हम इसके अंदर गरम मसाला डालेंगे गरम मसाली की बारी है गरम मसाला एक चाय का चमब से कम आदा चाय का चमब समझे तक्रीबन और इसमें दो चीजे मोस्ट इंपर्टेंट है लेसन हराधनिया और पुदीना यह हराधनिय के पत्ते और इसकी डंठले भी मैंने काट दी है क्यूंकि आजकल मार्किट जाना नहीं हो रहा है यह काट दी है यह दाल दी और पुदीने के चन पत्ते हम कैंची के साथ काटके पुदीने के चन पत्ते दाल देंगे पुदीन के पत्ते काले से हो जाते हैं तो वो खराब नहीं होते हैं उसमें गवरानी की बात नहीं परेशानी की बात नहीं हो सके तो निकाल दीए नहीं हो सके तो कोई उसमें खराबी नहीं है और दाल सकते हैं पुदीने के पत्ते डाल दी है तो हमने इसमें तो हमने इसमें तो हमने कुछ चीदों को हम मिलाएंगे याद रहे हमेशा मेरे कबाबों में मैंने ट्रिक बताई है ये कबाब सीखके पर चंटे नहीं है लोग बताते नहीं है मैं उसको बता देता हूं मैंने ये डबल डोटी का चूरा केर दिया दो तीन स्लाइस को सुखाने के बाद और उसमें एक देड़ दो चमच कॉन फ्लावर या आटा दाली और इसको इस तरह दाली है अब इसको आप डो को घूल लेंगे है उन्ने में हमें दो चार्मेंट लगी है और दो चार्मेंट के बाद हम इसको सीखके हों पर चड़ाएंगा मैं आपको सीखके बना के बताता हूं घर के अब मैं दूसरा कबाब आपके लिए आपको दिखाने के लिए बना रहा हूं घरवालों को भी टेस्ट करा के देखा हमादी खाति और तो यह पसंद आई यह कोईले हैं जो यहां मिलते हैं मैंने और रख दिये और कोईले का जो कच्रा बीचे गिरेगा उसके लिए मैंने तबा नीचे रख दिया है ताकि कच्रा उसके अंदर गिरेगा और वो जमा हो जाएगा इनकेस कोई चीज गिर गया है जैसे यह गिरिया कोईला मेरा तो मैं उसको उठा के ऊपर रख दूँगा कोईलोगी फिजबू के लिए मैंने कोईल लगा दिये अपने बनाएवे डोव को जो कबाब कड़ो है उनको मैंने सीख के उपर चड़ा दिया यह की सीख है यह वो सीख है जिसे छुरी तेस करते हैं मैं एक एक करके बनाऊंगा अभी यहां पर मेरे पास मट्रियल पूरा नहीं है कुछ मैं इतना विजडी हूँ कि अपना सामान कहां कहां रख हुआ है निकाला नहीं बैरा इसको लगाने के बाद मैं इसको जला दूंगा यह हमारे कोईले पटपट जल जाते हैं यह हमने फ्रोड़ी सी मुचाई के लिए इसको उपर कोई भी जैसी चीज रख द हुआ लेकसी बलके जलना क्षब हुआ है और लिए क्कमी टिस क्राव हुआ नहीं होता फिले के जोड़ाता शुजे लिए से और हम ख़ू लाता बटर लिए का बटर लगाएंगे gust आ यह हम बटर लगाएंगे और यह हमारे कबाब कुटिख पर शुजलो गया दूसरी बात ये तो के अंदर आपके पात अगर निमू है तो इसमें आदा निमू भी टोड़ दीए तो यह हमारा कवाब बनने शुरू हो गया है कोईला है चुपक रहे हैं तो इसके साथ थोड़ी सी प्रब्लम तो आदेंगे तो हम अपने अकल से तको स्झी करेंगे यह मैंने कवाब को बनने शुरू कर दिया हमारा कवाब बनने शुरू हो गया उपर से हम इसके बटर ठोड़ा थोड़ा लगाएंगे चाके यह नरम रहे नरम वैसे भी रहेंगे, इसके अंदर हमने जो डबल रोटी का चूरा दाला है, उससे कबाब नरम रहते हैं, और मजीद नरम करना है, तो दो के साथ हम, दो के अंदर हम जो है, इसके जो आटा हम बनाया है, इसके अंदर आदा चमच दही दाल दीए, कबाब देशनी कितना के बहुत ही जड़ा है, तो यह हमारा कबाब भूना शुड़ हो गया, जैसे इप तयार होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, हमारे चार कबाब तयार है, अब तक मैं आपको इनको दिखा दूँ, आपको, इस तूले को बन कर देता हूँ, और कबाब को उतारने के लिए, उता लबन करने के बाद, ये चोथा कबाब सीक से निकाल दिया. कुछ कबाब थोड़े से ज़्यादा लालो गए, कुछ कम हो गए, कुछ मस्ला नहीं है. खाने में बड़ी ठेस्टी है. मैं इसको खा के दिखा है. मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाता हूँ. और मैंने ये खरे मसाले की धरी दाल की चटनी बना दी रायता जिसको भूलते हैं ये देखें जबरतस्त बने हैं खा के भी मैं दिखाता हूं दिखाता हूं आपको ये देखिए और दौाइए और मद लीजिए और दौाओं में याद रखिए दो अफराद एक कराची से और इंडिया से खातून ने मुझे शुकरिया बहूत बड़ा मेसिज दिया है भाई अल्ला का शुकर हम मैं जो सिकाता हूं मुफाइदे के लिए सिकाता हूं और उससे आप फैदा उठा रहें तो बहुत-बहुत मैं दौाइए करूंगा आपके लिए बहुत-बहुत शुकरि प्रवादी